Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं kela ki sabji. यूँ तो सभी के घरों में kela ki sabji बनती ही होगी, आ, सब लोग अपने अपने तरीके से बनाते हैं। तो आज हम अपने तरीके को शेयर करने वाले हैं, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए लिया है हमने केला, और केले को अच्छी तरह से हमने धुल लिया है। और केले की मात्रा हम यहाँ पर पाँच से छः लेंगे और इसको अच्छी तरह से पिलर की सहायता से छील लेंगे। और इसे बहुत आसानी से छिल जाता है, बस ऊपर का ग्रीन ग्रीन वाला लेयर इस तरह से निकालेंगे और बाकी का हम अंदर का जो पोर्शन रहता है मोटा वाला वो रहने देंगे। पूरा हमको अच्छे से नहीं छीलना है, बस इस तरह से छीलेंगे। तो इस तरह से छील करके हम अच्छी तरह से कट कर लेंगे। और देखिए हमने इस तरह से कट कर लिया है। और अब चलते हैं आगे के प्रोसेस पे। बनाने के लिए आवश्यकता पड़ेगी दो से तीन बड़े साइज़ के टमाटर, दो से तीन बड़े साइज़ के प्याज और साथ में है शेजवान सॉस, इसको हमने दो चम्मच लिया है। और अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट है तीन से चार चम्मच के करीब। तो आगे का मसाला हम बता देते हैं कुछ। यहाँ पर कुछ मसाले हैं। यहाँ पर लिया है हमने डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर हमने छोला मसाला लिया हुआ है। और इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। और अब यहाँ पर ले लिया है एक कढ़ाई, डाल दिया है सरसों का तेल और ये अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। तो इसमें हम केलों को फ्राई करेंगे, जो हमने केले कट करके रखे हैं। और केलों को इस तरह से मोटे मोटे पीसेस में कट किया है हमने, आप देख सकते हैं बहुत पतला नहीं करना है। और केले बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, इसीलिए इन्हें थोड़ा मोटा ही रखना चाहिए। पतले रहेंगे तो आप ग्रेवी डालेंगे बहुत जल्दी टूट करके मैसी हो जाते हैं। तो इस तरह से हम केलों को तेल के अंदर डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लेंगे। और फ्रेंड्स, आप लोगों से अनुरोध यह भी है कि जितना खाना बनाने में मेहनत नहीं लगता ना, उतना वीडियो को बनाने में मेहनत लगता है, समय भी लगता है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। और यदि आप मेरे चैनल को देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब भी करें और फुल वॉच करें। आ, यही अनुरोध है आपसे। और देखिए धीरे धीरे हमारा सब्ज़ी भी आ, बातों ही बातों में ब्राउन हो गया, अच्छी तरह से ये ब्राउन हो गया। थोड़ा सा एक मिनट और हम इसे ब्राउन करेंगे। अब ये अच्छी तरह से तैयार हो चुका है, तो इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। और दूसरे बैचेस को भी इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे ब्राउन होने तक। केले हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब सेम कढ़ाई में ही हम डालेंगे चौथाई चम्मच मेथी दाना और इसी के साथ डालेंगे आधा चम्मच जीरा।
और इसे अच्छे से चटक जाने देंगे। साथ में डाल देंगे एक पिंच हींग। अब यहाँ पर डालेंगे चॉप किए हुए प्याज और इसे अच्छी तरह से भुनेंगे। इसे अच्छे से चला लेते हैं और हाफ़ फ्राई होने तक भुनेंगे। उसके बाद हम डालेंगे अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट। तब तक इसी तरह से चलाते हुए भूनते जाएँगे। प्याज यहाँ पर हाफ़ फ्राई हो चुका है तो यहीं पर डालेंगे अदरक, लहसुन, मिर्च का पेस्ट और इसे अच्छी तरह से प्याज के साथ ही भुनेंगे ताकि इसका कच्चापन भी चला जाए। प्याज हमारा अच्छे से ब्राउन हो चुका है भून करके तो यहीं पर डालेंगे हम कटे हुए टमाटर और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए चला लेंगे। अच्छी तरह से चलाने के बाद यहाँ पर डालेंगे टमाटर के अकॉर्डिंग नमक और नमक हम थोड़ा ही डाल रहे हैं ताकि जल्दी से टमाटर सॉफ्ट हो जाएँ। अब कवर कर देते हैं दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो देख लेते हैं। टमाटर देखने में सॉफ्ट लग रहे हैं और देख लीजिए यह अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और इसे हम प्रेस करके एक जैसे मैशी कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो चुका है तो डालेंगे यहाँ पर मसाले और अब डाल देते हैं हल्दी पाउडर, साथ में डाल देंगे काश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और काली मिर्च। ये सारे मसाले डाल देंगे। बस ये जो छोले मसाले हमने रखे हैं ना, वो बाद में ऐड करेंगे। मसाले डल चुके हैं, अब डालेंगे यहाँ पर सिजवान सॉस। और सिजवान सॉस बहुत तीखा होता है फ्रेंड्स, तो आप अपने तीखे के अनुसार ही इसे यूज़ करें या मिर्च कम डाल दें अगर इसे यूज़ करना हो तो, पर इसे डालेंगे तो एक अच्छा फ्लेवर आता है। अब करेंगे सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स। मसाले अच्छे से भून चुके हैं तो यहीं पर डालेंगे एक चम्मच खटाई या आमचूर पाउडर, और चाहे तो डालें वरना स्किप करें। अब डाल देंगे फ्राई किए हुए केले। अब कर लेंगे इसे अच्छी तरह से मिक्स। मिक्स करने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट के लिए कवर करके पकाएँगे। तो हमने कवर कर दिया। अब यहाँ पर दो से तीन मिनट हो चुका है तो कवर हटा करके देख लेते हैं। तो केले हमारे अच्छी तरह से मसालों के अंदर कोट हो चुके हैं। अब इसे एक बार हम अच्छी तरह से चला लेंगे। अब यहाँ पर ऐड करेंगे पानी, और पानी आप अपने अनुसार यूज़ कर सकते हैं। आपको ग्रेवी गाढ़ी चाहिए या पतली चाहिए, उस हिसाब से आप पानी ऐड करें। अब यहाँ पर ऐड करेंगे नमक, और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। और अब सबसे लास्ट में ऐड करेंगे छोला मसाला और इसे करेंगे अच्छी तरह से मिक्स, और एक से दो उबाल आने तक हम इसे ढक करके कुक करेंगे। तो इसे हमने ढक दिया।
यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो चुके हैं तो ढक्कन को हटा लेते हैं और देखिए कितनी अच्छी तरह से इसके अंदर उबाल आ चुका है और ये लगभग बन करके रेडी हो चुका है। तो आपको ग्रेवी यदि गाढ़ी चाहिए तो इसे थोड़ा और पका लें और यदि पतली ही चाहिए तो बस इसी समय आप गैस का फ्लेम ऑफ कर सकते हैं। पर हमें ऐसी ही चाहिए, इसलिए गैस का फ्लेम करती हूँ ऑफ और इसे गार्निश कर लेंगे धनिया की पत्तियों से। तो डाल देते हैं इसमें धनिया की पत्तियाँ और ये पूरी तरह से रेडी हो चुका है खाने के लिए। अब यहाँ पर इसे हमने निकाल लिया है एक बाउल में। आप देख सकते हैं कि ये कितना स्वादिष्ट दिख रहा है फ्रेंड्स। और आप इसे पूरी, पराठा, रोटी किसी भी चीज़ के साथ आनंद उठाइए, बहुत ही tasty बन करके तैयार होता है। तो एक बार मेरे तरीके को ट्राई कीजिए, मेरे इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। और यदि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।